बिना लहसुन, बिना प्याज matar paneer की इतनी मज़ेदार सब्ज़ी की अगर आपने एक बार ये रेसिपी बना ली तो आप उंगलियाँ चाटते रह जाएंगे। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये matar paneer की रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए शुरू करते हैं।
हेलो, Rajasthani Rekha ki Rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
बिना लहसुन प्याज matar paneer की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमें मटर को बॉईल कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रख दिया। जैसे ही पानी गर्म हो गया हमने इसमें मटर डाल दिए। मैंने यहाँ पे एक कटोरी मटर डाले और साथ में हम इसमें एक चम्मच चीनी डाल देंगे। इससे मटर का कलर एकदम अच्छा सा हरा आएगा और ये मटर दिखने में भी अच्छे लगेंगे और एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे। अगर आपको लग रहा है कि मटर ज़्यादा पके हुए तब भी इसमें थोड़ी सी स्वीटनेस आ जाएगी, इसलिए आप इसमें एक चम्मच चीनी ज़रूर डालिए। और मटर को हमें ज़्यादा बॉईल नहीं करना है, बस दो मिनट के लिए बॉईल करना है। दो मिनट में मटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। और ये देखिए मटर को देख के ही पता चल रहा होगा कि मटर कितने सॉफ्ट हो गए। तो अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और मटर को एक छलनी से दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे और इन्हें ठंडा होने देते हैं। ये देखिए सारे मटर को हमने पानी से बाहर निकाल दिया और इनका कलर देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो अब हम इनको साइड में रख देते हैं। एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में हम थोड़ा सा तेल ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे दो से तीन चम्मच तेल ऐड किया है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें खड़े गरम मसाले डाल देंगे। मैंने यहाँ पे आधा छोटे चम्मच जीरा, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक फूल चक्री, आठ से दस काली मिर्च, तीन से चार इलायची, चार लौंग और एक बड़ी इलायची को खोल के ले लिया, थोड़ी सी जावित्री लिए। इन सभी खड़े गरम मसालों को हम तेल में डाल देंगे। अगर आपके पास खड़े गरम मसाले नहीं है तो आप पिसा हुआ गरम मसाला बाद में यूज़ कर सकते हैं। और दो मैंने यहाँ पे तेज़ पत्ता लिया, इनको भी मैंने तोड़ के डाल दिया है। सभी मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। अगर आपके पास खड़े गरम मसाले हैं तो आप ज़रूर डालिए, इनका जो फ्लेवर होता है वो सब्जी में बहुत अच्छा आता है। अगर नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, सिर्फ जीरा डाल दीजिए। और अब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च। तो मैंने यहाँ पे दो हरी मिर्च को बड़े टुकड़ों में तोड़ के ले लिया है और साथ में लिया एक इंच अदरक का टुकड़ा, उसको अच्छे से धो के छील के छोटे छोटे टुकड़ों में काट के ले लिया है। इन्हें हमें दो मिनट के लिए फ्राई कर लेना। और ये देखिए हरी मिर्च और अदरक अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। मैंने यहाँ पे छः से सात टमाटर लिया है, इनको रफली चॉप कर लिया है और टमाटर डाल के टमाटर को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये सब्ज़ी हम बिना लहसुन प्याज के बना रहे हैं और ये सब्ज़ी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आप लहसुन प्याज के साथ बनाना चाहते हैं तो आप हरी मिर्च के साथ थोड़ा सा लहसुन डाल दीजिए और हरी मिर्च भुनने के बाद उसमें प्याज ऐड कर सकते हैं और बाद में आप टमाटर ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए टमाटर को हमने दो मिनट के लिए ढक के पका लिया था और टमाटर हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसमें मूंगफली ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे आधा कटोरी मूंगफली ली है, ये कच्ची मूंगफली है, ये इसमें ऐड कर देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर से ढक के टमाटरों को दो से तीन मिनट के लिए और पका लेंगे।
आप चाहे तो यहाँ पे मूंगफली की जगह काजू डाल सकते हैं या फिर मगज़ के बीज डाल सकते हैं या फिर खसखस भी डाल सकते हैं या आप इन सभी को स्किप भी कर सकते हैं। और ये देखिए टमाटर को पकाते हुए में चार से पाँच मिनट हो गए, टमाटर पूरी तरह से गल चुके हैं। तो अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और टमाटरों को हल्का सा ठंडा होने देंगे। मैं अभी सुबह में जल्दी में टिफ़िन बना रही हूँ तो मैंने इनको गरम गरम में ही पीस के तैयार कर लिया। आप ध्यान रखिए कि इनको ठंडा होने के बाद ही पीसना है। अगर आपको जल्दी में पीसना पड़ रहा है तो आप मिक्सी के ढक्कन के ऊपर एक कपड़ा लगा के फिर इसको पीसिए ताकि इसमें से जो पेस्ट जो तैयार हो वो बाहर ना निकले। नहीं तो ये पेस्ट बहुत गर्म होता है तो ये बाहर निकल सकता है, इसलिए कपड़ा ऊपर इसके ज़रूर लगा के फिर पीस के तैयार कीजिए। और ये देखिए टमाटर का पेस्ट हमारा बनके तैयार हो गया है। अब हम एक कढ़ाई में फिर से तेल गरम करेंगे। मैंने वही कढ़ाई ली है, दो चम्मच मैंने तेल डाल दिया। जैसे ही तेल हल्का सा गर्म हो जाएगा हम इसमें सूखे मसाले डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी पाउडर लिया, एक चम्मच मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च ली और थोड़ी सी मैंने तीखी वाली लाल मिर्च ली, एक चम्मच मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर लिया। इन सभी मसालों को तेल में कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। तेल में पहले मसाले भूनने से इसमें जो फ्लेवर है वो भी अच्छा आता है और सब्जी का कलर भी अच्छा आता है। और अब हमने जो ये पेस्ट बना के रखा वो इसमें ऐड कर देंगे। ध्यान रखना है कि पेस्ट अभी बहुत गर्म है और जैसे हम कढ़ाई में डालेंगे तो इसके छींटे आएंगे, तो हाथ को थोड़ा सा साइड में रखना है। अब हम इसमें मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी डाल के फिर से ऐड कर देंगे ताकि इसमें जो पेस्ट बचा हो वो भी आ जाए। अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे एक चम्मच नमक ऐड किया है। नमक को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक मिर्ची आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। अगर आप बड़ों के लिए बना रहे हैं या आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो आप मिर्ची की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। सभी मसाले हमने ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया और अब हमें तुरंत कढ़ाई के ऊपर ढक्कन लगा देना है। अभी ग्रेवी से बहुत ज़्यादा छींटे उछलेंगे तो ढक्कन तुरंत लगा देना और दो मिनट के लिए ढक के पका लेना है। और ये देखिए ग्रेवी हमारी लगभग तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें मलाई ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे आधा कटोरी ताज़ी मलाई ली है, आप चाहे तो यहाँ पे फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। और मलाई को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखना है कि अभी ग्रेवी से बहुत छींटे उछल रहे हैं तो ध्यान रखना है आपको हाथ का। और फिर से हम इसे ढक के दो मिनट के लिए और पका लेंगे ताकि मलाई इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। और ये देखिए दो मिनट हो गए हैं, मलाई इसमें अच्छे से मिक्स हो गई है। और अब हम एक बार सब्जी को चला लेते हैं और जो हमने मटर बॉईल करके रखे हैं वो हम इसमें ऐड कर देंगे। इसी टाइम हमें इसमें मटर ऐड करना है और थोड़े से मटर मैंने साइड में बचा के रखे हैं। यहाँ पे मैंने लिया 200 ग्राम paneer, इसको क्यूब में काट करके ये भी इसमें डाल दिया। paneer की साइज़ आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी रख सकते हैं। मटर और paneer को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे दो मिनट के लिए फिर से ढक के पका लेंगे ताकि paneer और मटर में सारे मसाले अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। और ये देखिए दो मिनट हो गए हैं और सब्ज़ी हमारी बन के तैयार हो चुकी है।
सब्ज़ी को हम एक बार चला लेते हैं और ये देखिए सब्ज़ी हमारी पूरी तरह से बनके तैयार हो चुकी है और अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। ये देखिए दिखने में कितनी अच्छी लग रही है और ऊपर से हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। हरे धनिए को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और सब्ज़ी को सर्व कर लेंगे। जो हमने हरे मटर बचा के रखे थे वो हम इसमें सब्ज़ी में ऊपर से डालेंगे। सब मटर पहले से ही पके हुए हैं तो हमें उन्हें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है और वो सब्ज़ी के ऊपर रहेंगे तो वो दिखने में अच्छे लगेंगे। जो हमने इसमें मटर ऐड किए वो सब्ज़ी में अच्छे से मिक्स हो गए तो उसका कलर इसमें दिखेगा नहीं। और ऊपर से हम थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ paneer ऐड कर देंगे। और ये लीजिए हमारी मज़ेदार सी matar paneer की सब्ज़ी तैयार है। उम्मीद है आपको ये सब्ज़ी पसंद आई होगी। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये matar paneer की सब्ज़ी कैसी लगी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक करना, फैमिली एंड फ्रेंड्स सभी के साथ शेयर ज़रूर करना। और अगर आप कोई और रेसिपी देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपके साथ वो रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।